एक नहीं दो नहीं तीन नहीं बलकी ग्यारा लड़कियों को गिरफतार किया गया है और साथ ही चार यूवकों को भी गिरफतार किया गया है आज करनाल की सेक्टिव बारा में सूपर मोल में उस वक्त हड कम्प मच गया जब पुलिस की टीम वहाँ पर छापा मारने पहुची किस तरह से बड़कियों किस तरह से बड़कियों किया है क्या ख़ीन किया ख़ीन सックलों किया है और मीरे के लिपए गए्स बड़कियों किस तर्कामापने ऎनिटव पिन्हां ग्राप्नाप तो किस ऊदितांके से Sabini जिसके बाद मॉल में चल रही सभी स्पा सेंटर में अफरा तफरी का माहोल बन गया तस्वीरे आपको दिखा रही है करनाल के स्पा सेंटर से जहां पर आज पुलिस की तरफ से रेड की गई सेक्टे 12 में सुपर मोल में कई स्पा सेंटर चल रहे थे जिसमें कई युवक और युवतियां काम करती है पुलिस को जानकारी मिली थी कि यहां पर स्पा सेंटर के नाम पर गलत काम होता है वहीं यहां पर लोग दूर दूर से आ रहे थी जिस पर पुलिस ने कारेवाई की और पुलिस की टीम में DSP मुकेश और सीविल लाइन थाने के सच्चु की अगवाई में ये रेड की गई है और तीन अलग अलग स्पास सेंटर में रेड की गई जिसमें कई उवतिया अंदर आपत्ती जनक हालत में मिली है जिसके बाद उन्हें गिरफतार कर लिया गया है तस्वीरे आपको स्पास सेंटर के अंदर की दिखा रहे हैं जहां पर आप देख सकते हैं कि यहां पर आपत्ती जनक चीजे भी पाई गई हैं साथ ही यूफ्तियों को आपत्ती जनक हालत में पाए गया जिसके बाद उन्हें गिरफतार कर लिया गया है। सब्सक्राइब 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 कर लिया है। सब्सक्राइब कर लिया है। पुलिस अब इन लड़कियों से पूश्टाच कर रही है कि ये लड़कियां कहां से हैं और गलत काम कब से कर रही है। फिलहाल सब ही युवक और युवतियों को हिरासत में लिया गया है। वहीं पूश्टाच जारी है। तो आपसे फिल आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें। वोई सो पानीपत के लिए ब्यूर रपोर्ट।